आज बढ़िया ही नहीं बिल्कुल सही chai masala बताने जा रहा हूँ जो सबको पसंद आने वाला है। कई बार ऐसा होता है कि chai masala तो बना लेते हैं लेकिन हर किसी को पसंद नहीं आता है, तो हमारी सारी मेहनत पानी हो जाती है। इसलिए परफेक्ट chai masala, उसके साथ में एक परफेक्ट चाय। तो चलिए मिलकर शुरू करते हैं। कैसे हो मेरे स्वाद के मित्रों, मैं chef bhupi आपका स्वागत करता हूं अपनी Honest kitchen में। चाय बनाने से पहले चाय का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे हरी वाली इलायची। ये चार छोटे चम्मच हैं और चम्मच कौन सा है, छोटा वाला टीस्पून लेना है। कोई भी आप चम्मच रख लीजिए, आप अपने हिसाब से नाप के हर चीज़ डालनी है, आगे पीछे नहीं करना है। थोड़ी सी भी गलती होएगी मसाला ख़राब हो जाएगा। दो छोटे चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च गले की खराश को भी सही करता है। सर्दियों में थोड़ी सी मात्रा बढ़ा भी सकते हो और गर्मियों में कम भी कर सकते हो। सौंफ दो छोटे चम्मच, इसकी बहुत अच्छी महक आती है। अगर आपको इसको पसंद नहीं है तो थोड़ा सा कम भी कर सकते हो आप, और गर्मियों में ठंडक भी देती है। दो छोटे चम्मच लौंग, ये भी सर्दियों की बहुत अच्छी स्पाइस है, इसका भी इस्तेमाल करना चाहिए। एक बड़ी इलायची, इलायची इससे ज़्यादा ना लें, ये बड़ी वाली इलायची, काली इलायची, इसको एक ही रखना है, इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, इसलिए एक ही रख रहा हूँ। ये है जायफल, नटमेग, इसको डालना है इतना, लेकिन इसको आधे से कम डालना है, पूरा नहीं डालना है। इसको मैं बाद में डालूंगा लास्ट में। और ये है चाय के मसाले के अंदर फूफा जी, जो शादियों में फूफा जी होते हैं ना, वो है ये। मतलब कि इनको रखना तो है लेकिन ज़्यादा रखोगे तो पूरा रायता फैला देंगे, मतलब पूरे चाय के मसाले को ख़राब कर देंगे। तो दो पीस मैं रख रहा हूँ। और एक बहुत ही अहम बात, मसाला ज़्यादा नहीं बनाना है। ये मसाला अगर आप रेगुलर चाय पीते हैं तो आराम से एक महीना चलेगा, तो इतना ही बनाना है। ज़्यादा बनाएंगे तो खुशबू उड़ जाती है, तो कम मसाला बनाएं। तो सबसे पहले इसको हम हल्की आंच पे रोस्ट करेंगे। मसाले को भूनना नहीं है, बिल्कुल हल्की सी आंच पे इसको बस गर्म करना है। आप चाहें तो इसको धूप में भी रख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इसको इस तरह से रोस्ट करना। दो से तीन मिनट मैंने इनको लो फ्लेम पे हल्का सा गर्म किया है। बस देखिए हल्की सी गर्मी महसूस होनी चाहिए आपको, इतना ही गर्म करना है बस। इसके जो इंटरनल ऑयल्स होते हैं वो एक्टिवेट हो जाए बस। अब इनको निकाल लेते हैं। जब ये ठंडे हो जाएं उसके बाद ही हमको पीसना है इसको। और ये जो जायफल हमने डाली थी इसको इतना नहीं डालना है हमको, इसको इस तरह से थोड़ा छोटा कर लेते हैं। आधी जायफल का इस्तेमाल कर रहा हूँ और बाकी को इसमें डाल देते हैं, पीसने में आसानी रहेगी। अब एक मिक्सर ग्राइंडर में डालते हैं और एक बढ़िया सा पाउडर तैयार करते हैं इसका। तो ये तैयार हो गया एक बहुत ही बेहतरीन चाय का मसाला, एक परफेक्ट चाय का मसाला। इसको अगर चाय में डालते हैं आपकी चाय बहुत ही बेहतरीन बनेगी और सब ये पूछेंगे बनाई कैसे है। लेकिन एक चीज़ की कमी है इसके अंदर, इसके अंदर ये चीज़ की कमी है। और ये क्या है, सौंठ का पाउडर। एक छोटा चम्मच सौंठ का पाउडर डलेगा। खास तौर से सर्दियों में तो बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद होता है। मसाले को स्टोर करने का तरीका भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर स्टोर सही ढंग से नहीं किया तो इसकी खुशबू उड़ जाएगी, फिर बिना खुशबू की चाय के मसाले को डालने में क्या फ़ायदा। और इसको डालते कैसे हैं ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। आराम से एक से डेढ़ महीने आपके चल जाएगा ये।
चाय बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है डेढ़ कप पानी। भाई पानी और दूध दोनों चीज़ें आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। कई लोगों को बहुत ज़्यादा दूध वाली चाय भी पसंद आती है, कई लोगों को थोड़ी सी पतली पसंद आती है, वो आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है। मुझे पानी और दूध दोनों बराबर पसंद आता है, लेकिन ये क्या है, आधा कप पानी है वो उड़ जाएगा, इसलिए मैंने डाल दिया इसको। दो कप चाय के अंदर मैं डाल रहा हूँ दो छोटे चम्मच चाय पत्ती। आप कितनी कड़क पीते हैं उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बार जब उबाल आ जाए उसके बाद ही दूध डालते हैं इसके अंदर, लेकिन दूध डालने से पहले हम इसमें डाल रहे हैं ये तुलसी की पत्तियाँ। लगभग दस बारह तुलसी की पत्तियाँ डाल दीजिए यहाँ पे, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है चाय के अंदर। और जब चाय की खुशबू आपको आने लग जाए, भाई चाय की खुशबू आ गई, तो उसी टाइम आपको दूध डालना है। ये गया एक कप दूध, और ये दूध उबला हुआ दूध है, कच्चा दूध नहीं डाला मैंने। जैसे ही चाय में उबाल आए तो यहाँ पे डाल दीजिए चीनी, क्योंकि चीनी डालने के बाद में इसको उबालना बहुत ज़रूरी होता है। दो छोटे चम्मच मैं डाल रहा हूँ, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी के साथ में बहुत ही प्यारी चीज़ गुलाब की पत्तियाँ, और ये देसी गुलाब है, वो वाला गुलाब नहीं है डेकोरेशन वाला, इसको डालिए। ये डालने के बाद में चाय में ऐसी महक आएगी कि हर कोई पूछेगा कि चाय बनाई कैसे आपने, लेकिन बताना नहीं है। चाय का मसाला अभी भी नहीं डालना है, बाद में डालेंगे बिल्कुल लास्ट में। इसको थोड़ा उबाल लेते हैं। चाय में बहुत बढ़िया कलर आ चुका है यहाँ पे, तो बस यहीं पे डालना है हमको चाय का मसाला। एक चौथाई छोटी चम्मच के आसपास मैं चाय का मसाला डाल रहा हूँ, इससे ज़्यादा मत डालना। इसका मसाला कम ही डालते हैं और बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। ज़्यादा डालते हैं तो फिर मसाले का ही मसाले का फ्लेवर आएगा। हल्का होना चाहिए तभी मज़ा आता है। और जैसे ही आपने मसाला डाला उसके बाद में सिर्फ एक उबाल और आपकी शानदार वाली चाय रेडी हो चुकी है। तो चलिए खुशबूदार चाय सर्व कर लेते हैं। तो इस तरह से चाय बना के देखिए, सबको बहुत पसंद आने वाली है और हर कोई इसकी chai ki recipe पूछेगा आपसे, ये गारंटी है। भाई चाय बनाने में तो सब एक्सपर्ट होते हैं, सबको अपने हाथ की चाय पसंद आती है, लेकिन कभी-कभी चाय का रूप बदल देना चाहिए।